करेंगे एक बाख फिर से बाचीत को जन जागरुपता को लेकर हाँ आपको बता दें कि इसी कड़ी में इसी श्रंखला में जन जागरुपता लाने और आम जन की सेवा के लिए जैपूर से खबर आ रहे हैं जहां पर वार्ड नमबर 22 जी हाँ विदानसवा शेत्र के वार्ड डोस लगाई गई कारिक्रम में हवामेल विदानसवा की विधायक एवं मुक्य सचितक महीर जोशी सुरिंद्र शर्मा एवं अन्य कॉंग्रेसी कारिकर्टा मौकी पर उपस्तित रहे हैं कि हमेले महीर जोशी से कि उन्से पूछते हैं कि यहां पर कितनी वेक्सिन उपलत कर कर वाए गई है कि आज कि वार्ड नंबर बाइस जैपुर हरिटेज के इस वेक्सिनेशन केम्प में लोग बाग वैक्सिन लगवा रहे हैं मुझे खुशी है कि हम लगातार जितना भी वैक्सिन मिल रहा है राजिक हो उस वैक्सिन का अधिक सदिक स्वधूपयोग कर रहे ह शेत्री के जनता के सेवा करना हमारा परमदाइत्व है परमकर्तव है परमधर्म है और उसमें कोई कमी नहीं आने देंगे मैं और मेरे सारे साथ ही चाहे सुरंदर जी हो चाहे रभी शर्मा हो चाहे सुर्प्रकाश वशिष्ट्यों बंटी हो जितने भी हमारे यहां के साथ है कि सब लोग मिलका जनता की सेवा कर रहे हैं कि तरह की को तक्रीफ यहां नहीं आने देंगे लोगों को और जहां जहां भी हम लगवा रहे हैं मेरा सबसे आगर है कि अधिक सद्धिक लोग वैक्सिन लगवाएं और वैक्सीन ही कोरोना वायरस से बचाओ का सबसे बड़ा उ यहां बात होती है राजनीती में युवा लोग युवा पीड़ी काफी अगर्सीत हो रही है आगे बढ़ रही है जाजनीती में अपना योगदान दे रही है तो आईए हम मिलाते हैं वाड नमर वाइस के प्रत्रक्षी वार्षाट रभी सर्माजी से जिन्हों ने यह वैक वैक्सिन यहां उपलब्द करवाई गई है कितने जर्णों को अब तक लग चुकी है यहां वैक्सिन और कितने बज़े तक यह वैक्सिन का कार्यकरम चालू रहेगा आज वाड नमबर 22 में जो वैक्सिनेशन कैम मानने महिश जोशी जी यह तत्वा दवन में लगाया है हर गली मौलों में वैक्सिनेशन के कैम लगाया जा रहे हैं और हमें पूंड रूप से इश्वास है कि हवामेल विधान सभा हंडेड परसेंट वैक्सिन लगा के हम पूंड रहेगा